अगर आप कोई भी वीडियो लेका आया हूं जो की है अगर आप कोई भी वीडियो पे विजिट करते हो कुछ इस टाइप का एरर आता है जो की है इस साइट कैनोट भी रीच तो मतलब आपका कंप्यूटर में कुछ पॉब्लेम हुआ है किया कुछ सेटिंग्स का गरबर है उ अधर नीचे आके एक option मिलेगा जो की है network & internet देन इधर पे एक option मिलेगा जो की है box 3 देन इधर पे पहले number पे जो है automatic detect setting अपको इसको on करना है और जो manual setup है उसको करना है off इसका पाद आपको क्या करना है इसको करना है close करने के बाद आपको फिर से जाना है रॉन पर टाइप करना है ncpa.cpl दन एंटर जैसी एंटर करोके आपको एक ओप्शन मिलेगा एथरनेट का दन आपको राइट क्लिक करके जाना है प्रॉपर्टीज पर दन इधर पर वर्सन फोर्ट जो है आपको इधर पर जाना है दन इधर पर जो है नीचे जो आपका डेने आपको इधर पर डालना है जो कि यह 8888 दन 8844 ओके धन क्लिक तो ओके दन एंग ओके तन फिर चैपको राइट क्लिक करके जाना है प्रॉपर्टीज पे दन इधर पर यह जो है आईपी इंटरनेट पोटोकॉल वर्सन 6 इसको करना है आपको तन ओफ दन करना है ओके पे पर क पर टाइप करना है cmd and run as administrator then इसको करना है आपको yes पर click जैसे yes करना है then इधर पर cmd open होके आ जाएगा then इधर पर आपको टाइप करना है जो कि है ip ipconfig space slash flush then dns then इसलिए आप देख पा रहे हो windows ipconfigations successfully then dns जो है और resolve हो गया ठीक है तो आपका जो configuration का कुछ issue हो रहा था तो solve हो गया then इसको करना है आपको close close करने के बाद आपको एक computer को एक बार रिष्टा देना है रिष्टा देने के बाद आपको check करना है जिस website पे बार बार visit होने का बाद भी ऐसे कुछ आ रहा था this site cannot be reach ओ अभी खूल रहा है क्या ने खूल रहा है आपको check कर लेना है और मेरा इस चोड़ा से वीडियो से आपको help हो आई या मदद हो आई तो जरू नीचे कमेंट सकते में कमेंट करना मात भूलिए आप मेरे चैलेंग पे फरस्ट आप है तो जरू सब्सक्राइब करना मात लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो पर